जै जिनेंद्र रथम एपिसोड में हमने स्वर्ग नरक एवं मद्धिलोग कहा पर है यह देख लिया है मद्धिलोग में सवाल आया होगा कि यह विमान कौन सा है सुमेरु परवत के उपर यह 45 लाख योजन वाला रुतु नामक विमान है इस संबन्द में आपको विश्टरु जानकारी तिसरे एपिसोड में देखने को मिलेगी सुमेरु परवत के नीचे गोस्तना कारवाले आठ मद्ध्य प्रदेश है जो वीडियो में दिखाए जा रहे है वे उपर चार और नीचे चार इस तरह आठ सेंटर हुए है यही आठ प्रदेश सुमेरु के सेंटर है लोकाकाश के भी यही आठ प्रदेश सेंटर है क्योंकि आठ प्रदेश के सेंटर में लोकाकाश है और लोकाकाश के सेंटर में सुमेरु है तो सुमेरु के जो आठ प्रदेश है वही लोकाकाश के भी और वही आठ प्रदेश के सेंटर आठ मद्ध्य प्रदेश है इन आठ प्रदेशों का क्या लाब होगा तो लोकाकाश की चारो दिशाओं को जो व्यवहर है वह इनी आठ प्रदेशों द्वारा किया जाता है दुसरी बात है जब हम पंच परावर्तन का खथन कर रहे हैं तब क्षेत्र परिवर्तन आता है तो क्षेत्र परिवर्तन में प्रारंब करते हुए यही आठ प्रदेश लिये जाते हैं और तिसरी बात जब केवली भगवान केवली समुद्गात करते हैं तब लोग पूरण समुद्गात के वक्त यही आठ प्रदेशों को मध्य किया जाता है इस सम्मंद में आपको जादा जानकारी आगम गरंथों में मिल जाएगी इस तरह हमने सुमेरू के आठ मध्य प्रदेश देखे अब सवाल आता है मध्य एने सेंडर तो एक होता है तो सेंडर फिड आठ कैसे हो गए सेंडर हमेशे आपको एक कहना चाहिए आठ कैसे सेंडर हो सकते है तो उसके लिए हम आगे की चर्चा देखते है पहले हम यह समझते है प्रदेश किसे कहते है इसकी चर्चा हमने पिछले बार ली है फिर भी बताते हैं क्षेत्र का जो लास्ट पार्ट है उसे प्रदेश कहते है तो इसलिए उस प्रदेश का फिर आभा प्रदेश कभी नहीं होगा तो सेंटर निकालते हुए कहा कि कभी भी प्रदेशों का सें यहां सम परदेशों का मध्य निकाला जारा है। सम यानि जो even है, जैसे 2, 4, 6, इस थार। तो सम परदेशों का center निकाला जारा है, तो सम परदेशों का मध्य होता है वह दो आता है। अब वह कह से? वह भी देखते हैं। जैसे 5 उंगलियों में से सेंटर कौन सी उंगली है तो तीसरी उंगली होती है लेकिन अब जब कहा जाए इत दस उंगलियों में से सेंटर कौन सी उंगली है तो कहा जाएगा पांचवी और छटवी यही क्या है सेंटर कहा जाएगी और प्रदेशों का मध्य एक आएगा लेकिन समप्रदेशों का मध्य दो आएगा अब आगे समपुरुष्ट भाग पर दोनों और से समप्रदेश होने के कारण मध्य चार प्रदेशों का हुआ तो यहाँ पर चितर में दिखाया गया है लंबाई जो है वो सम्भप्रदेश के है तो वहाँ दो सेंटर हो गए और जो चवड़ाई है वो सम्भप्रदेश के है तो वहाँ दो सेंटर हो गए लंबाई के दो प्रदेश और चवड़ाई के दो प्रदेश इस तरह क्या हो गया मध्य प्रदेश क्या हो गए? 4 के हो गए अब यदि घन होगा याने क्यूब होगा तो उसके कितने प्रदेश होंगे? 8 प्रदेश होंगे याने उपर 4 और नीचे 4 इस तरह 8 प्रदेश होंगे जो लोग है वह घन स्वरूप है आतवा जो सुमेरू है वह भी घंड सरूप है अतह उसके आठ मध्यप्रदेश हो गए अब कुछ लोगों को यह भी सवाल आ सकता है कि यह जो लोकाकाश दिखाया गया है वह अनेक कलर का क्यों दिखाया गया है वातवलेयों की मोटाई लोकाकाश के अधोभाग में दोनों पार्श्व भागों में नीचे से एक राजू उंचाई परियंत एवं आठों प्रत्वियों के नीचे तीनों वातवले बीस-बीस हजार योजन मोटे हैं इसका सामान्य मतलब यही है विए बीस-बीस हजार के जो वातवले है तो वो कहाँ पर है यह बताया नीचे से एक राजू उंचाई तक सभी जगह से क्या है बीस-बीस हजार के वातवले है याने साथ हजार हो गए और दूसरी बात है पुथवी के नीचे जो तीन कलर दिखाए गए है यदि आपको इन वीडियो संबंदी कोई और क्वेस्चन हो तो कमेंट बॉक्स में हमें जरूर पूर सकते हैं